Hello students, previous lectures में हमने टाइप्स ऑफ सिग्नल स्टडी किए हैं और आज के लेक्चर में हम एक और टाइप स्टडी करने वाले हैं, that is orthogonal signals. So basically orthogonal signals होते क्या हैं या Orthogonality of Signals क्या होता है, तो बेसिकली आज ये टॉपिक हम स्टडी करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको थ्योरी बताऊंगा और साथ साथ में एक दो एग्जांपल भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो दो signals x1t and x2t orthogonal कहलाते हैं आपके over the period T naught to T naught plus tau, मतलब लिमिट मैंने ले ली है, lower limit T naught, upper limit T naught plus tau. तो ये दोनों सिग्नल ऑर्थोगोनल होंगे इस लिमिट में, इस पीरियड में, जब x1t into x2t का इंटीग्रेशन जो है इस रेंज में, that means T naught से लेकर टी नॉट प्लस टाउ तक इक्वल टू जीरो हो, तब ये सिग्नल आपस में क्या कहलाएंगे, ऑर्थोगोनल कहलाएंगे। क्लियर है पॉइंट? तो यहां पर फर्स्ट एग्जांपल हो जाएगा sine n omega t sine m omega t. ध्यान रखिएगा एन और एम इंटीजर्स अलग अलग होंगे आपके। इसके अलावा cos n omega t cos m omega t. इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो sine n omega t cos m omega t. और लास्ट अगर हम डिस्कस करें तो e की power j n omega t, e की power minus j n omega t. तो ये कुछ एग्जांपल्स है x1t, x2t, x1t, x2t and so on. तो इन एग्जांपल्स में आप Orthogonality एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी Orthogonality प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर सकते हैं। तो ये जो कंसेप्ट है ये आप देखेंगे फोरियर सीरीज में काफी यूज होता है। फोरियर सीरीज का बेस ही ये कंसेप्ट है आपका। तो आगे जाकर जब हम फोरियर सीरीज पढ़ेंगे तब हम और डिटेल में डिस्कशन करेंगे। अभी जस्ट आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए। तो यहां पर अब मैं आपके लिए एक से दो प्रॉब्लम लूंगा जिससे आपको ये कंसेप्ट और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आपको यहां पर क्या करना है, ये Signals ऑर्थोगोनल Signals हैं कि नहीं इस पीरियड में, ये आपको चेक करके बताना है। टी मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, टाइम पीरियड गिवन है आपको। तो यहां पर जब आप सॉल्यूशन करने के लिए जाएंगे तो आप देखिए मैंने क्या बताया है कि जो रेंज दी है वो रेंज आप लिख लीजिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, अब x1t into x2t करेंगे, dt इंटीग्रेशन आप करेंगे और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। अगर इक्वल टू जीरो ये हो जाता है, अभी है नहीं, हमें तो चेक करना है, तो ये ऑर्थोगोनल्स होंगे। और अगर इक्वल टू जीरो नहीं होता तो ये Signals ऑर्थोगोनल Signals नहीं होंगे, ठीक है। तो अभी आपको चेक करना है इसे। तो अगर हम चेक करने के लिए जाएं तो आप देखिए साइन ए साइन बी, इसका फॉर्मूला क्या होता है? देखिए मैंने हमेशा बोला है बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलेज आपको याद होने चाहिए, बेसिक हर एक फॉर्मूले आपके माइंड में होने चाहिए, और नहीं भी है याद तो एक पेज में लिखे होने चाहिए आपके साथ हमेशा। तो आप देखो साइन ए साइन बी आपका होता है cos A minus B minus cos A plus B divided by two. तो डिवाइडेड बाय टू मतलब वन बाई टू आउटसाइड, तो आप क्या लिखेंगे कॉस ए माइनस बी, ये आपका देखिए ए हो जाएगा, ये आपका बी हो जाएगा। तो जब आप कॉस ए माइनस बी करेंगे तो माइनस ओमेगा टी आएगा, लेकिन आपको पता है कॉस के अंदर cos minus theta cos theta ही होता है, हमने इवन एंड ऑड फंक्शन पढ़ा हुआ है ना। तो यहां पर कितना हो जाएगा देखो cos omega t minus cos A plus B, तो कितना हो जाएगा cos three omega t d t, और लिमिट कहां से कहां है, जीरो से टी। अब आप देखो क्या होगा, वन बाई टू कॉस का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन प्लस में होता है, तो साइन ओमेगा टी किसके रेस्पेक्ट में कर रहे हैं हम लोग, हम कर रहे हैं टी के रेस्पेक्ट में, तो नीचे क्या आ जाएगा omega minus sine three omega t divided by कितना होगा आपका थ्री ओमेगा, लिमिट क्या हो जाएगी जीरो से टी। तो अब अगर आप यहां पर ध्यान से ऑब्जर्व करें तो लोअर लिमिट पुट करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आप भी जानते हैं साइन जीरो जीरो होता है, तो दोनों ही केस में आपको साइन साइन मिल रहा है, तो लोअर लिमिट पे आंसर आपका जीरो हो जाएगा। अपर लिमिट अगर हम पुट करते हैं तो वन बाई टू ओमेगा आप आउटसाइड कर लीजिए, ओमेगा भी बाहर आ रहा है, वन बाई टू बाहर है ही ऑलरेडी, तो कितना हो जाएगा देखिए sine omega t minus sine three omega t divided by three है वो रहेगा ही ना, ध्यान दीजिएगा ओमेगा आपने बाहर किया है, अपर लिमिट आपने पुट कर दी। अब आप समझिए, मैंने आपको बार बार बोला है कैपिटल टी जो है वो टाइम पीरियड है, मतलब कैपिटल टी और ओमेगा में क्या रिलेशनशिप होगा हमें पता है अच्छे से। कैपिटल टी क्या होता है आपका, कैपिटल टी होता है टू पाई अपॉन ओमेगा, तो ये वैल्यू आप यूज कर लीजिए तभी आप यहां पर कैंसिल आउट कर पाएंगे। तो देखिए one upon two omega sine two pi upon omega into omega, capital T की वैल्यू मैंने पुट कर दी है, sine three into two pi upon omega into omega, और डिवाइड बाय में भी आपने क्या लिख दिया है यहां पर थ्री ही लिख दिया है, ठीक है, ये था आपका डिवाइड बाय थ्री। अब अगर आप यहां पर ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे तो आप देखिए ओमेगा और ओमेगा कैंसिल आउट हो जाएगा आपका।
इसके बाद अब अगर आप देखोगे तो अंदर क्या बचेगा आपका वन अपॉन टू ओमेगा, और आप अंदर लिख सकते हो अब ओमेगा और ओमेगा यहां पर भी कैंसिल हो जाएगा, तो अंदर बचेगा आपका साइन टू पाई माइनस, यहां पर देखो कितना बचेगा, sine six pi divide by three. तो यहां पर आप देख सकते हो साइन टू पाई की वैल्यू क्या होगी, जीरो, और साइन सिक्स पाई भी क्या होगा हमारा, जीरो ही हो जाएगा। हमें पता है अच्छे से कि sine pi, two pi, three pi, four pi सबका सब क्या होता है आपका, जीरो होता है। तो यहां से दोनों वैल्यू आपकी जीरो के इक्वल आ जाएगी, तो ओवरऑल आंसर भी क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यही है आपके लिए कि ये जो सिग्नल दिए हुए हैं ये over the period zero to T में ऑर्थोगोनल Signals हैं, ठीक है। तो यहां पर अब मैं आपके साथ एक और एग्जांपल लूंगा, उसके बाद ये कंसेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो जो नेक्स्ट एग्जांपल है, एग्जांपल नंबर टू, इस पे आपको एक्स वन टी गिवन है ई की पावर जे टू ओमेगा टी, और एक्स टू टी जो आपको गिवन है वो आपको गिवन है ई की power minus j two omega t. आपको again over the period zero T, zero comma T में आपको बेसिकली चेक करना है कि क्या ये सिग्नल ऑर्थोगोनल है या नहीं। तो अगेन प्रोसेस आपका वही रहने वाला है, कैपिटल टी फिर से टाइम पीरियड है। तो अगर आप यहां पर चेक करने के लिए जाओगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, जीरो टू टी ई की power j two omega t into E की power minus j two omega t d t, इसको आपको इक्वल टू जीरो प्रूफ करना पड़ेगा। अगर ये हो जाता है तो ठीक है, अदरवाइज ये ऑर्थोगोनल नहीं होंगे इस पीरियड में, ठीक है। तो यहां पर आप देखो, अगर आप इन दोनों को ध्यान से देखोगे, e की power j two omega t, e की power minus j two omega t, ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो आंसर क्या बचेगा, आंसर आपका बचेगा वन, ठीक है ना। एक प्लस में है एक माइनस में है, पावर कैंसिल, तो क्या बचेगा, e की पावर जीरो, e की पावर जीरो क्या होता है वन, और वन का इंटीग्रेशन t के रेस्पेक्ट में क्या होगा, वन का इंटीग्रेशन हो जाएगा t, लिमिट क्या है जीरो से t, तो आंसर क्या हो जाएगा t, जो कि जीरो के इक्वल नहीं है। T यहां पर कोई नॉन जीरो फाइनाइट वैल्यू है, तो आप यहां पर प्रूफ कर सकते हो कि ये Signals आपके ऑर्थोगोनल Signals नहीं है इस पीरियड में। हो सकता है किसी और पीरियड में हो, इस पीरियड में तो ऑर्थोगोनल Signals नहीं है। ये बात आपकी बहुत अच्छे से यहां पर प्रूव हो जाएगी। क्लियर हो गया? तो ये थे आपके ऑर्थोगोनल Signals या Orthogonality of Signals वाला टॉपिक। तो आई होप ये टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और इस टॉपिक से रिलेटेड जैसा मैंने बोला, आगे आने वाले लेक्चर में जब हम फोरियर सीरीज पढ़ेंगे तो हम और भी डिस्कशन करेंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you.